आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आप लोग ignoux.in website पे अपना registration कैसे कर सकते हो। आप लोग ignoux.in website पर एज आ student registration कर सकते हो और एज आ seller registration कर सकते हो। एज आ ignou seller आप अगर registration करते हो तो आप कोई भी अपने प्रोडक्ट जैसे कि assignment, guess papers, notes, ये सब आप students को sell कर पाओगे। और अगर आप एज आ student उस पर साइन करते हो, साइन अप करते हो, तो साइट पर जितने भी sellers होंगे उनके आप प्रोडक्ट देखकर जो भी आपको पसंद आए उसको आप buy कर सकते हो। तो चलो हम यहाँ पर क्रोम ओपन कर लेते हैं और इस पर ignoux.in website open करते हैं, ignoux.in, और यहाँ पर गो पर क्लिक करते हैं। तो ये हमारे सामने ignoux.in website open हो चुकी है। तो यहाँ पर आपको ये रजिस्टर बटन दिखेगी। अगर आप लोग यहाँ से registration नहीं कर पाते हैं तो आप क्या कीजिए, यहाँ पर ये साइन अप बटन दिखेगी, तो आप कहीं से भी कर सकते हैं। मैं इसको कट कर देता हूँ, मैं वहीं से डायरेक्ट करता हूँ, चाहे तो यहाँ से ही कर लो। ये यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो ये आपके सामने ये registration का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल फ़ोटो सिलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पर नाम, फिर ईमेल, फिर पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड, फिर मोबाइल नंबर। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले नाम यहाँ पर लिख देता हूँ, जैसे मेरा नाम सिद्धार्थ है तो मैं यहाँ पर सिद्धार्थ शर्मा लिख देता हूँ। और मेरा ईमेल, मेरा ईमेल मैं यहाँ पर जी मेल डॉट कॉम। यहाँ पर जो भी आप ईमेल डालोगे उसको वेरीफाई करने के लिए हमारी साइट की ओर से एक आपको ओ टी पी जाएगी, जिसको आपको देखकर एंटर करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हो वो आप यहाँ पर बना सकते हो। जैसे कि मैं एक दो तीन चार यहाँ पर बना देता हूँ और कंफर्म करता हूँ। कंफर्म में आपको फिर से वही पासवर्ड डालना है जो आपने पहले डाला था। आप यहाँ पर चाहे तो देख सकते हो, ये मैंने इस पर टिक किया तो ये देखो एक दो तीन चार मेरा दिख गया। और यहाँ पर आप जो भी मोबाइल नंबर डालना चाहते हो वो यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर अभी के लिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ जीरो दस नंबर का ये मोबाइल नंबर ऐसे ही डाल दिया। और अगर आप एज आ student यहाँ पर registration करना चाहते हो तो आप यहाँ पर student को सिलेक्ट करो, और अगर एज आ seller registration करना चाहते हो तो आप यहाँ पर seller पर टिक करोगे। यहाँ पर अपने बारे में कुछ भी लिख के उसके बाद में एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशन और रजिस्टर पर क्लिक कर दोगे। लेकिन अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि seller का कैसे होगा। यहाँ पर इतनी सारी चीज़ें तो सेम रहेंगी, लेकिन यहाँ पर आप seller पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको इतनी और डिटेल्स आपको भरनी पड़ेंगी जो एज आ seller registration करने के लिए ज़रूरी हैं।
बैंक डिटेल आपकी इसलिए ज़रूरी है जिससे अगर आपको कोई भी student कोई भी चीज़ आपसे बाय करता है तो आपके अकाउंट में डायरेक्ट वो रुपए जा सकें, इसीलिए आपका बैंक अकाउंट नंबर और I F S C code लगेगा। जैसे कि मैं अभी के लिए यहाँ पर एक दो तीन चार ऐसे कुछ भी बैंक अकाउंट नंबर डाल देता हूँ। आप अपना करेक्ट बैंक अकाउंट नंबर डालना जिससे कि जो भी आपको पे करें वो आपके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में जाएं। और बैंक का I F S C code, जिस भी ब्रांच में आपकी बैंक हो उसका I F S C code डाल देना। मैं यहाँ पर ऐसे ही अभी डाल देता हूँ कुछ भी रैंडम नंबर आपको दिखाने के लिए। और उसके बाद में यहाँ पर अपना एड्रेस डिटेल्स डालनी है, जैसे कि स्टेट सिलेक्ट करना है। मेरा यूपी है तो मैं यहाँ पर यूपी को सिलेक्ट कर लूँगा। ये मेरा उत्तर प्रदेश और लखनऊ। और यहाँ पर अपने गांव के बारे में डिटेल्स यहाँ पर लिख सकते हो, या फिर शहर जो भी हो आपका, वहाँ का गली मोहल्ला रोड जो भी हो आप यहाँ पर लिख सकते हो। मैं अभी के लिए यहाँ पर इसको ऐसे ही कुछ भी लिख दे रहा हूँ। और यहाँ पर इंटर अबाउट योरसेल्फ, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ I am good seller. आप अपनी प्रोफाइल पर कुछ अच्छा लिखना जिससे कि आपकी प्रोफाइल की ओर लोग अट्रैक्ट हों। और यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक कर देते हैं। अब ये देखो आपके ईमेल पर ओटीपी गई है, जिसको आपको देखकर यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। तो ये मेरा ईमेल है, यहाँ पर आपको ऐसे ये ओटीपी आएगी, इसको ओपन करना है। और ये यहाँ पर तेरह अठहत्तर बहत्तर ये ओटीपी आई है, तेरह बहत्तर अठहत्तर और वेरीफाई। एक बार फिर से देख लेते हैं, तेरह अठहत्तर बहत्तर है, अठहत्तर बहत्तर। अब वेरीफाई करते हैं, अभी भी कुछ दिक्कत आ रही है, तेरह अठहत्तर बहत्तर। हाँ अब हो रहा है, ये हो गया। अब मैं ये देखो प्रोफाइल पेज पर डायरेक्टली आ चुका हूँ। ये मेरा प्रोफाइल पेज है। यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से मैं कोई भी अपना शॉप व्यू यहाँ से ऐड कर सकता हूँ। यहाँ से मैं प्रोफाइल की पिक ऐड कर सकता हूँ, जो भी अपनी ऐड करना चाहूँ। और यहाँ पर प्रोडक्ट को ऐड कर सकता हूँ। ये क्लिक किया तो ये देखो प्रोडक्ट ऐड कर सकता हूँ। और मोर पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर और भी कई सारी चीज़ें मुझे दिख जाएंगी। और यहाँ पर एडिट पर क्लिक करूँगा तो मैं अपनी डिटेल अब फिर से कोई भी एडिट कर सकता हूँ। ये देखो जो मैंने वहाँ पर डाली थी उन डिटेल्स को यहाँ पर एडिट कर सकता हूँ, जो कि मुझे अभी नीड नहीं है किसी को एडिट करने की। और यहाँ से मैं अपना अकाउंट डिलीट भी कर सकता हूँ, लॉग आउट कर सकता हूँ, पासवर्ड को रीसेट कर सकता हूँ और कुछ भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पर आपको इतनी सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, जो कि मैं आपको ऐड प्रोडक्ट अभी इसके नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग प्रोडक्ट को अपने कैसे ऐड करोगे। उसके बाद में मैं बताऊंगा कि कोई भी student इन प्रोडक्ट को बाय कैसे करेगा। और भी कई सारी चीज़ें हैं जो मैं एक एक वीडियो आपको करके बताऊंगा। अब आप यहाँ पर जैसे ही ये लॉगिन हो जाओगे तो यहाँ पर आपका ये प्रोफाइल आइकन बन जाएगा। अब यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आ जाओगे। और अगर मान लो कहीं और हो, जैसे कि मैं होम पेज पे अभी हूँ, तो यहाँ पर अब ये देखो ऐसा आपको इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आप सेलर्स पेज पे जा कर के अपने आप को देख सकते हो। ये देखो I am good seller के रूप में यहाँ पर ये मेरा आ गया। और यहाँ पर मैं क्लिक करके ये अपनी प्रोफाइल पे फिर से जा सकता हूँ। तो ये मेरा प्रोफाइल पेज फिर से आ गया। यहाँ से मैं अपने प्रोडक्ट देख सकता हूँ, कॉम्बोज़ देख सकता हूँ, सोल्ड प्रोडक्ट यानी जो मेरे प्रोडक्ट बिके हुए हैं उनको देख सकता हूँ, और सोल्ड कॉम्बोज़ जो मेरे कॉम्बो बिके हुए हैं उनको देख सकता हूँ, और यहाँ पर रिव्यू जो आएंगे उनको मैं देख पाऊँगा। तो अगर इस वीडियो में कोई आपको डाउट बचा हो तो आप मुझे कमेंट कर देना। Thanks for watching.